जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने चैनल BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करती हूँ। काली पूजा आने वाली है और आप सबको पता है कि हमारे घर में हम महाकाली की पूजा बहुत धूमधाम से करते हैं और इसी अवसर पर हमने एक छोटा सा सीरीज आपके लिए प्रस्तुत किया है, जिसमें हम माँ काली के विषय में कुछ जाने और अनजाने तथ्य आपके साथ शेयर करेंगे। तो उसी क्रम में जो हमारा पहला वीडियो आज है, उसमें हम आपको बताएंगे कि माँ Yug Yugantar में कितने सारे स्वरूप लिए हैं। जितने सारे स्वरूपों के बारे में हमें पता है, एक महाकाली के भक्त होने के नाते, महाकाली जी के विषय में जानकार होने के नाते, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का वीडियो, जिसका नाम है Yug Yugantar में माँ काली का स्वरूप। सबसे पहले है माँ आद्या काली। ये महाकाली की सर्वोच्च स्वरूप हैं और ऐसा माना जाता है शक्ति कथाओं के अनुसार कि जो माँ आद्या काली है उन्होंने ही संसार की संरचना की है, क्योंकि जब ब्रह्मांड की शुरुआत हुई थी तो पूरे अंधकार था, तो माँ ने इस संसार की संरचना की है। तो माँ सर्वशक्तिमान स्वरूप हैं और माँ का वाहन जो है वो है सिंह और माँ है चतुर्भुजा। माँ का दूसरा स्वरूप है भद्रकाली का, जो कि माँ का जितने सारे शांत सौम्य स्वरूप हैं उनमें से एक है माँ भद्रकाली, जिनकी पूजा वामाचार और दक्षिणाचार दोनों में किया जाता है। तो माँ का एक प्रमुख स्वरूप है माँ भद्रकाली का। उसके बाद है माँ दक्षिण काली का। जो भी महाकाली की घर में उपासना करते हैं वो मुख्यतः माँ भद्रकाली और माँ दक्षिण काली की घर में उपासना करते हैं, क्योंकि माँ का जो चिन्मयी स्वरूप है वो माँ दक्षिण कालिका का है। लेकिन इनका नाम दक्षिण कालिका क्यों है? जब माँ का असुरों के साथ युद्ध हो रहा था तब एक राक्षस था रक्त बीज। तो जब माँ रक्त बीज का वध करते थे, माँ जितनी बार रक्त बीज का वध करते थे उतनी बार उसकी जो रक्त की छींटा है वो धरती पर गिरकर वापस से एक और रक्त बीज पैदा हो जाता था। तो ये जो प्रक्रिया चलती रहती थी, माँ वध करती जाती थी और दूसरा रक्त बीज पैदा होता था। इससे माँ बहुत ही क्रोध में आ गई थी। उसके बाद उन्होंने रक्त बीज के रक्त को पान करना शुरू कर दिया था, उसको पीना शुरू कर दिया था, ताकि वो भूमि के ऊपर ना गिरे और ना ही कोई दूसरा रक्त बीज पैदा हो, ताकि माँ उसका वध कर सकें। तो इसी प्रक्रिया में माँ बहुत ज़्यादा क्रोधित हो गई थी और उनका क्रोध बिल्कुल भी शांत नहीं हो रहा था। तो उनको शांत करने के लिए उनके पैर के नीचे महादेव आ गए थे और महादेव के ऊपर वो अनजाने में अपना दक्षिण पैर, जो दायां पैर है, उन्होंने महादेव की वक्ष स्थल पर अर्थात सीने के ऊपर रख दिया। और क्योंकि महादेव उनके स्वामी हैं और गलती से ही सही, लेकिन उन्होंने अपना पैर उनके स्वामी के सीने के ऊपर रख दिया है। और इसका कारण उन्होंने अपने क्रोध को माना, क्योंकि वो क्रोध में थी और शांत नहीं हो रही थी। उनको शांत करने के लिए महादेव को उनके चरणों के नीचे आना पड़ा था। तो इसकी वजह से वो संपूर्ण रूप से शांत हो गई थी उस वक्त, क्योंकि उन्होंने महादेव के वक्ष स्थल पर अपना दाहिना पैर अर्थात दक्षिण पैर रखा था, इसलिए उस दिन से माँ का उस स्वरूप का नाम दक्षिणा कालिका हुआ। और वो माँ का सबसे चिन्मयी स्वरूप है, सबसे शांत स्वरूप है। और माँ की पूजा दोनों ही दक्षिणाचार और वामाचार में किया जाता है। और ये है माँ का और एक स्वरूप, माँ दक्षिण कालिका। उसके बाद है माँ चामुंडा। ये माँ काली का सबसे विनाशक स्वरूप है, क्योंकि जो चंड मुंड राक्षस थे उनको वध करने के लिए माँ को बहुत ज़्यादा ताकत लगानी पड़ी थी। बहुत सारे असुरों को वध करने के बाद माँ ने चंड मुंड का वध किया था और उनके वध करने के बाद माँ और भी ज़्यादा भयानक हो गई थी। तो ये जो स्वरूप है माँ का चामुंडा स्वरूप है और माँ के चामुंडा स्वरूप की पूजा घर में नहीं की जाती, सिर्फ और सिर्फ मंदिर में की जाती है। चंड मुंड का विनाश करने के लिए इनका नाम चामुंडा या फिर चंड मुंड विनाशिनी हुआ है। तो ये है माँ का और एक स्वरूप, चामुंडा स्वरूप। उसके बाद माँ का अन्य एक स्वरूप है जिसका नाम है माँ रक्षा कालिका। माँ रक्षा कालिका का नाम इसीलिए है क्योंकि माँ अपने संतान को बहुत सारे मुसीबत, बहुत सारे दुख और कष्ट से दूर रखती हैं, उनकी रक्षा करती हैं। जैसे कि बाढ़, सूखा, महामारी, भूस्खलन, भूमिकंप, ये जो सारे प्राकृतिक चीज़ें होती हैं उससे माँ अपने बच्चों की रक्षा करती हैं। और ऐसा माना जाता है माँ ही रोग हैं और माँ ही वैद्य हैं, माँ ही सब कुछ हैं और माँ अपने भक्तों को रक्षा करती हैं। इसलिए माँ के इस स्वरूप का नाम है रक्षा कालिका या फिर रक्षा काली। और भिन्न भिन्न स्थान पर माँ के भिन्न भिन्न रूप में पूजा की जाती है। कहीं पर माँ का जो स्वरूप होता है उनका एक पैर कमल पर और दूसरे पैर भुजंग पर होता है और कहीं कहीं माँ का एक पैर सिंह पर और दूसरा पैर महादेव के ऊपर होता है। इसी तरीके से भी माँ की पूजा होती है। तो ये हैं माँ रक्षा काली। उसके बाद है माँ श्मशान कालिका। मनुष्य को अपने इस जीवन से मुक्ति प्रदान करने के लिए माँ श्मशान में श्मशान कालिका के रूप में पूजा पाती हैं। और यहाँ पर उनकी दो सहचरी होती हैं जिनका नाम है डाकिनी और वर्णिनी। ये दोनों सदा माँ श्मशान काली की सहचरी बनकर उनके साथ होती हैं। मनुष्य को कर्मफल से मुक्ति प्रदान करने वाली ये हैं माँ श्मशान कालिका। माँ का और एक स्वरूप है जिसको कि कहा जाता है छिन्नमस्ता। छिन्नमस्ता का स्वरूप माँ ने क्यों धारण किया था, ये भी एक कहानी है। और ये जो दो सहचरी हैं माँ के, उनके साथ ही ये कहानी जुड़ी हुई है। और बहुत सारे जगह पर काली पूजा में माँ छिन्नमस्ता की पूजा भी की जाती है। जैसा मैंने कहा कि माँ श्मशान कालिका के दो सहचरी हैं, डाकिनी और वर्णिनी। एक दिन उनको बहुत ज़्यादा भूख लगी थी।
तो उन्होंने माँ काली से निवेदन किया था कि माँ उनकी क्षुधा को शांत करें। जब मैंने दो साल पहले एक वीडियो डाला था रटंती Kali Puja के ऊपर, क्योंकि रटंती Kali Puja में माँ छिन्नमस्ता की पूजा की जाती है, तो रटंती Kali Puja के ऊपर जब मैंने वीडियो अपलोड किया था तब मैंने बताया था कि ये जो दो सहचरी हैं माँ की, उनकी क्षुधा निवारण करने के लिए माँ ने अपना मस्तक छिन्न करके दोनों को अपना रक्तपान कराया था ताकि उनकी दो सहचरियों का क्षुधा का निवारण हो सके। क्योंकि उन्होंने अपने मस्तक छिन्न करके अपने सहचरियों का क्षुधा निवारण किया था, इसीलिए ये है माँ का छिन्नमस्ता स्वरूप। उसके बाद रटंती Kali Puja में पूजे जाने वाली और एक माँ का स्वरूप है, लेकिन ये माँ छिन्नमस्ता से विपरीत स्वरूप है, जो कि है माँ कृष्ण काली का। माँ यहाँ पर भगवान कृष्ण के स्वरूप में है और इसके पीछे की जो कथा है वो ये है कि जब छुप छुप के राधा रानी श्री कृष्ण जी से मिलने के लिए जाती थी तो उनकी सास और उनके ननद को उनके ऊपर शक हो गया था कि वो कृष्ण जी से मिलने के लिए जा रही हैं, इसलिए ये बात उन्होंने अपने पुत्र अर्थात राधा रानी जी के स्वामी, जिनका नाम आयोन है, स्थान विशेष पर उनको चंद्रसेन भी कहा जाता है, उनको बता दिया। तो जो पूरे गांव के लोग हैं और राधा रानी जी के पति, उनके सास और उनकी जो ननद थी, रंगे हाथों पकड़ने के लिए राधा रानी जी के पास आए थे। तब भगवान कृष्ण जी ने अपने आप को माँ कालिका के स्वरूप में अपने आप को परिवर्तित कर लिया था। और शक्ति कथा में ऐसा भी माना जाता है कि माँ काली स्वयं भगवान कृष्ण जी के जगह पर वहाँ पर आ गई थी ताकि राधा रानी उनको पूजा करते हुए बाकी सारे लोग देख सकें कि राधा रानी कृष्ण जी से मिलने नहीं आई हैं, माँ काली से मिलने के लिए आई हैं, उनकी पूजा करने के लिए आए हैं। और ऐसा ही हुआ, सबने देखा कि राधा रानी माँ काली की पूजा कर रही हैं और जो भी राधा रानी जी के ऊपर लोग शक कर रहे थे वो दूर हुआ। और ये माँ का सबसे मनोहर रूप है। इसमें माँ के गले में मुंड माला नहीं होती बल्कि बौनोमाला पुष्प की माला होती है। माँ के हाथ में कौशी नहीं होती बल्कि बांसुरी होती है और ये माँ का सबसे मनोहर स्वरूप होता है। इस स्वरूप में आप माँ काली और भगवान नारायण दोनों की पूजा कर सकते हैं। तो ये है माँ काली का कृष्ण स्वरूप, कृष्ण काली जिसको कहते हैं। और बहुत सारे जगह पर कृष्ण काली का मंदिर है और रटंती Kali Puja में माँ कृष्ण काली की पूजा की जाती है और माँ छिन्नमस्ता की भी अलग से पूजा की जाती है। तो ये थी माँ काली के कुछ स्वरूप जिसके बारे में हमें जानकारी थी और हमने आपके साथ ये जानकारी साझा की ताकि आपको भी इसके विषय में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त हो सके। I hope हमारी ये सीरीज आपको अच्छी लगेगी और माँ काली के विषय में आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली।